नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए lucent gk के टॉप 50 क्वेश्चन लेकर आए हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर आप लोग किसी भी एग्जाम्स की तैयारी करें जहां पे gk एग्जाम में आती है, कोई भी एग्जाम हो, railway का एग्जाम है, एसएससी का, या कोई फोर्स का एग्जाम है, कोई बैंक का एग्जाम है, या कोई स्टेट लेवल पे कोई भी एग्जाम है, हर एग्जाम्स के लिए ये क्वेश्चन बहुत ही फायदेमंद रहने वाले हैं, बहुत ही यूजफुल रहने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना और आपसे रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर, ताकि जो भी आपके डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। तो चलिएगा फ्रेंड्स क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, डीएनए फिंगर प्रिंटिंग केंद्र कहां पर स्थित है? जल्दी से आंसर देंगे। मोस्ट वे क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आता है, जल्दी से आप लोग आंसर देंगे कि डीएनए फिंगर प्रिंटिंग केंद्र कहां पर है। तो फ्रेंड्स याद रखना हैदराबाद में है डीएनए फिंगर प्रिंटिंग केंद्र, सी हो जाएगा राइट आंसर हैदराबाद। आगे है नाथुला दर्रा किस राज्य में है? जल्दी से आंसर देंगे, नाथुला दर्रा किस राज्य में है? तो आप लोग याद रखना नाथुला दर्रा है सिक्किम में, तो बी होगा राइट आंसर सिक्किम। सिक्किम की राजधानी कहाँ है? गंगटोक में राजधानी है। कहाँ है? गंगटोक में राजधानी है सिक्किम की। और राज्यपाल गंगा प्रसाद हैं, सीएम हैं प्रेम सिंह तमांग। विधानसभा की 32 सीटें हैं और लोकसभा की एक सीट है, ठीक है ना। और राज्य भाषा है अंग्रेजी, सिक्किम की अंग्रेजी लेप्चा, अंग्रेजी लेप्चा और भूटिया, ठीक है, याद रखना आप लोग। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राजतंत्र की सिफारिश किसने की थी? जल्दी से आंसर देंगे। भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राजतंत्र की सिफारिश की थी बलवंत राय मेहता समिति ने, ठीक है। तो ये रहेगा जी माफी से किसने की थी? बलवंत राय मेहता ने की थी भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राजतंत्र की सिफारिश बलवंत राय मेहता ने, ठीक है। नेक्स्ट है, टांका किन दो धातुओं की मिश्र धातु है? टांका किन दो धातुओं की मिश्र धातु है? तो फ्रेंड्स ये है टीन और सीसा की, तो ऑप्शन नंबर डी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर टीन और सीसा। नेक्स्ट है, दक्षिणी गोलार्ध में वर्ष का सबसे लंबा दिन कब होता है? दक्षिणी गोलार्ध में वर्ष का सबसे लंबा दिन कब होता है? 23 दिसंबर को होता है। कब होता है? 23 दिसंबर को होता है दक्षिणी गोलार्ध में वर्ष का सबसे लंबा दिन। बी हो जाएगा राइट आंसर 23 दिसंबर। नेक्स्ट है, निमोनिया में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? जल्दी से आंसर देंगे। निमोनिया में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ये प्रभावित होता है फेफड़ा, तो सी होगा राइट आंसर फेफड़ा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में संपन्न विश्व धर्म सभा में भारत के प्रतिनिधि कौन थे? जल्दी से आंसर देंगे आप लोग। अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में संपन्न विश्व धर्म सभा में भारत के प्रतिनिधि कौन थे? तो फ्रेंड्स कौन थे? स्वामी विवेकानंद थे। तो बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर, स्वामी विवेकानंद बी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, किस संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है? किस संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है? तो यह बयालीसवां संशोधन बी होगा राइट आंसर यहाँ पर, बयालीसवां संशोधन बी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, देखिए next, institute of life science कहाँ स्थित है? जल्दी से आंसर देंगे आप लोग। इंस्टीट्यूट ऑफ लाइफ साइंस कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स ये भुवनेश्वर में है। ए हो जाएगा राइट आंसर भुवनेश्वर, ए रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट, बरौनी तेल शोधक कारखाना किस देश के सहयोग से बना है? जल्दी से आंसर देंगे जी आप लोग। बरौनी तेल शोधक कारखाना किस देश के सहयोग से बना है? किसके सहयोग से बना है? तो ये बना है सोवियत रूस के सहयोग से। सी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पे सोवियत रूस। ठीक है, बरौनी तेल शोधक कारखाना किस देश के सहयोग से बना है? तो फ्रेंड्स ये बना है सोवियत रूस के सहयोग से। सी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, बुद्ध के उपदेशों का संकलन किस ग्रंथ में है? बुद्ध के उपदेशों का संकलन किस ग्रंथ में है? तो फ्रेंड्स ये है सुत्त पिटक में। तो ये हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर सुत्त पिटक। ठीक है, नेक्स्ट, चंगेज खान ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? चंगेज खान ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? किसके शासनकाल में किया था? तो फ्रेंड्स ये क्या था? इल्तुतमिश के शासनकाल में। ठीक है, बी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर इल्तुतमिश। ठीक है ना, चंगेज खान ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? तो फ्रेंड्स ये क्या था? इल्तुतमिश के काल में। तो बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट, क्रांतिकारियों की गुप्त संस्था अभिनव भारत को किसने संगठित किया? जल्दी से बताएंगे आप लोग, क्रांतिकारियों की गुप्त संस्था अभिनव भारत को किसने संगठित किया? तो फ्रेंड्स ये क्या था? विनायक दामोदर सावरकर ने। तो डी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर विनायक दामोदर सावरकर। नेक्स्ट, भारत भारतीयों के लिए यह नारा किसने दिया था? जल्दी से आंसर देंगे आप लोग, भारत भारतीयों के लिए यह नारा किसने दिया था? तो फ्रेंड्स ये दिया था किसने? आर्य समाज ने दिया था भारत भारतीयों के लिए। एग्जाम में आए कि आर्य समाज की स्थापना, आर्य समाज की स्थापना कब और किसने की थी? तो फ्रेंड्स आर्य समाज की स्थापना 1875 में की गई थी और दयानंद सरस्वती के द्वारा। किसके द्वारा? दयानंद सरस्वती के द्वारा 1875 में की गई थी आर्य समाज की स्थापना। ठीक है, तो बी रहेगा जी यहां पर राइट आंसर। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है।
म्यांमार की सीमा से म्यांमार की सीमा से मिलने वाले भारतीय राज्य कितने हैं? जल्दी से आंसर देंगे। म्यांमार की सीमा से मिलने वाले भारतीय राज्य कितने हैं? तो फ्रेंड्स कितने? चार राज्य हैं म्यांमार की सीमा से मिलने वाले भारतीय राज्य। तो बी रहेगा राइट आंसर म्यांमार। जी फ्रेंड्स क्या है? चार राज्य हैं म्यांमार की सीमा से मिलने वाले भारतीय राज्य। कौन कौन से हैं? मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश। ठीक है ना, बी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? तो ये समवर्ती सूची का विषय है। सी रहेगा राइट आंसर, समवर्ती सूची। नेक्स्ट है, उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किसके प्रयास से हुआ? उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किसके प्रयास से हुआ? तो फ्रेंड्स सी हुआ था दारा शिकोह के प्रयास से, दारा शिकोह के प्रयास से। तो ए हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर दारा शिकोह। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, इक्कीसवीं सदी का सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण किस वर्ष देखा गया था? इक्कीसवीं सदी का सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण देखा गया था 2009 में। कब देखा गया था? 2009 में देखा गया था। ठीक है ना, डी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट, कोयल कारो विद्युत परियोजना किस राज्य में है? कोयल कारो विद्युत परियोजना किस राज्य में है? झारखंड में। तो सी रहेगा राइट आंसर झारखंड। झारखंड की राजधानी कहाँ है? रांची में राजधानी कहाँ है? रांची में राजधानी है। वहीं फ्रेंड्स सीएम हेमंत सोरेन है, राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू है। विधानसभा की बयासी सीटें हैं झारखंड में, लोकसभा की चौदह सीटें हैं। ये आप लोग यहाँ से फ्रेंड्स याद रखना, ठीक है। और पड़ोसी राज्य हैं बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। आगे चलेगा, केनफिना किस बैंक की सहायक संस्था है? केनफिना किस बैंक की सहायक संस्था है? किस बैंक की सहायक संस्था है? तो ये है केनरा बैंक की। किसकी है? केनरा बैंक की सहायक संस्था है केनफिना, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स डी रहेगा राइट आंसर। एग्जाम में आ जाए केनरा बैंक की स्थापना कब हुई थी, मुख्यालय कहाँ है? तो केनरा बैंक की स्थापना 1969 में हुई थी, 1969 में हुई थी, मुख्यालय बेंगलुरु में है, ठीक है। और अध्यक्ष कौन है? ए सी महाजन, याद रखना। चलिए फिर नेक्स्ट देखिए क्या है, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्था कहाँ स्थित है? हैदराबाद में है। ए होगा राइट आंसर हैदराबाद। आगे बढ़ेगा देखिए, ग्रेशम के नियम का संबंध किससे है? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सब लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आएँ और अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ाएँ। ग्रेशम के नियम का संबंध है मुद्रा के प्रचलन से, तो बी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर मुद्रा के प्रचलन से है ग्रेशम के नियम का संबंध।
नेक्स्ट है, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? जल्दी से आंसर देंगे आप लोग। राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स ये मनाया जाता है ट्वेंटी नाइन्थ जून को, ट्वेंटी नाइन्थ जून को मनाया जाता है। डी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट, विश्व का सबसे सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर किस देश में है? विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर किस देश में है? तो फ्रेंड्स ये इंडोनेशिया में है। कहाँ? इंडोनेशिया में है विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर। सी रहेगा राइट आंसर इंडोनेशिया। नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस अंग में यूरिया का निर्माण होता है? मानव शरीर के किस अंग में यूरिया का निर्माण होता है? तो फ्रेंड्स यकृत में होता है। तो बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर यकृत। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को किसने समाप्त किया था? वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को किसने समाप्त किया था? ये क्या था? लॉर्ड रिपन ने। ये हो जाएगा राइट आंसर पे Lord Ripon. Next, my music my life किसकी कृति है? माय म्यूजिक माय लाइफ किसकी कृति है? तो ये पंडित रविशंकर की है। किसकी? पंडित रविशंकर की। तो फ्रेंड्स डी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर पंडित रविशंकर। अगला क्वेश्चन है, कितने पाकिस्तान उपन्यास के लेखक कौन हैं? कितने पाकिस्तान उपन्यास के लेखक हैं? कमलेश्वर। सी रहेगा राइट आंसर कमलेश्वर। नेक्स्ट है, वर्नाकुलर वर्नाकुलर एक्ट को किन के द्वारा पारित किया गया? जल्दी से आंसर देंगे, वर्नाकुलर एक्ट को किन के द्वारा पारित किया गया? किन के द्वारा किया गया था? लॉर्ड लिटन के द्वारा। तो फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर लॉर्ड लिटन। नेक्स्ट, योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो फ्रेंड्स ये की गई थी 1950 में, 1950 में की गई थी योजना आयोग की स्थापना। सी रहेगा राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत के किस शहर में सबसे बड़ा प्राणी उद्यान है? भारत के किस शहर में सबसे बड़ा प्राणी उद्यान है? तो फ्रेंड्स कोलकाता में है। डी हो जाएगा राइट आंसर कोलकाता। ठीक है, डी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, विटामिन ई का केमिकल नेम क्या है? विटामिन ई का केमिकल नेम क्या है? टोकोफेरोल है विटामिन ई का केमिकल नेम। और विटामिन ई की कमी से होने वाला रोग है जनन क्षमता में कमी। क्या है? जनन क्षमता में कमी। नेक्स्ट है, किसकी कमी के कारण दांतों का क्षरण होने लगता है? किसके कारण होने लगता है दांतों का क्षरण? तो फ्रेंड्स सी होने लगता है फ्लोरीन के कारण। तो ए रहेगा friends right answer fluorine, A रहेगा बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ है? संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो फ्रेंड्स वियना में है। कहाँ है? वियना में है। सी होगा राइट आंसर वियना। ठीक है, नेक्स्ट, आजाद हिंद फौज की स्थापना कब हुई थी? आजाद हिंद फौज की स्थापना हुई थी 1942 में रास बिहारी बोस के द्वारा। तो बी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पे 1942। नेक्स्ट है, स्टॉकहोम किस देश की राजधानी है? जल्दी से आंसर देंगे, स्टॉकहोम किस देश की राजधानी है? तो फ्रेंड्स ये है स्वीडन की। कहाँ की? स्वीडन की है। तो सी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर स्वीडन, ठीक है। नेक्स्ट है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय प्राणी उद्यान किस राज्य में है? बांधवगढ़ राष्ट्रीय प्राणी उद्यान किस राज्य में है? तो फ्रेंड्स ये मध्य प्रदेश में, कहें एमपी में है बांधवगढ़ राष्ट्रीय प्राणी उद्यान, ये रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, थोरियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? थोरियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश ब्राजील है। कौन है? ब्राजील है। तो डी रहेगा राइट आंसर ब्राजील। नेक्स्ट है, यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है कनाडा। बी होगा फ्रेंड्स राइट आंसर कनाडा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किस टाइम जोन को बांटती है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किस टाइम जोन को बांटती है? तो ये बांटती है बारहवें जोन को। तो फ्रेंड्स सी रहेगा राइट आंसर, बारहवें जोन को बांटती है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। सी रहेगा जी राइट आंसर, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, संपूर्ण पृथ्वी को कितने टाइम जोन में बांटा गया है? संपूर्ण पृथ्वी को कितने टाइम जोन में बांटा गया है? कितने टाइम जोन में? 24 टाइम जोन में। तो सी हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर 24 टाइम जोन, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, भारत में सर्वाधिक इसबगोल उत्पादित करने वाला राज्य कौन सा है? भारत में सर्वाधिक इसबगोल उत्पादित करने वाला राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स गुजरात है। तो बी रहेगा राइट आंसर गुजरात। नेक्स्ट है, भारत में सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला राज्य कौन सा है? जल्दी से आंसर देंगे जी आप लोग, भारत में सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये उत्तर प्रदेश है। और अनुसूचित जनजाति वाला मध्य प्रदेश है। तो डी हो जाएगा जी यहाँ पर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला राज्य कौन सा? अभी बताया है, ये क्वेश्चन किसी का भी गलत ना हो पाए, ठीक है ना, याद रखना आप लोग, मध्य प्रदेश है सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला राज्य, ये रहेगा जी यहाँ राइट आंसर मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है, गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ का नारा इंदिरा गांधी ने किस वर्ष दिया? गरीबी हटाओ का नारा इंदिरा गांधी ने किस वर्ष दिया? उन्नीस सौ इकहत्तर में, 1971 में दिया था गरीबी हटाओ का नारा इंदिरा गांधी ने। डी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम किस वर्ष चलाया गया? जल्दी से बताएंगे आप लोग, ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम किस वर्ष चलाया गया? तो फ्रेंड्स ये चलाया गया था 1970 में, 1970 में चलाया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अर्धगंगा किस नदी को कहा जाता है? अर्धगंगा, अर्धगंगा किस नदी को कहा जाता है? तो फ्रेंड्स कावेरी को कहते हैं अर्धगंगा। किसको? कावेरी को कहा जाता है अर्धगंगा, ठीक है, ये रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, अरावली पर्वत का निर्माण किस पर्वतीकरण युग में हुआ? अरावली पर्वत का निर्माण किस पर्वतीकरण युग में हुआ? ये हुआ था प्री कैम्ब्रियन में। किसमें? प्री कैम्ब्रियन में हुआ था अरावली पर्वत का निर्माण। ये रहेगा राइट आंसर प्री कैम्ब्रियन, ठीक है। नेक्स्ट है, रेगुर मिट्टी को कौन सी मिट्टी कही जाती है? रेगुर मिट्टी को कौन सी मिट्टी कही जाती है? तो फ्रेंड्स ये काली मिट्टी को, काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी कहते हैं, ठीक है। सी रहेगा आज राइट आंसर। देखिए अंतिम क्वेश्चन देखिए आज का, सोमेश्वर की पहाड़ी किस जिले में स्थित है? सोमेश्वर की पहाड़ी कहाँ है? चंपारण में। कहाँ है? चंपारण में है सोमेश सोमेश्वर की पहाड़ी। अच्छे से आप लोगों फ्रेंड्स याद रखना, कहाँ है? चंपारण में है सोमेश्वर की पहाड़ी। डी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको हम एक होम होमवर्क के लिए क्वेश्चन देते हैं, आप लोग बताएंगे जो चंपारण जिला है ये किस राज्य में है, किस राज्य में चंपारण जिला। ये आपके लिए होमवर्क प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अगर आपने फ्रेंड्स अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे, और जो लोग पहली बार यहाँ आए हैं जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल सब्सक्राइब करेंगे, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलेगा, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।